नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव कुमार स्वागत करता हूं आपका आपके अपने channel Go IQ Tech में। और इस चैनल पर हम टाइम टू टाइम स्टडी और टेक से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है नवीनतम मंत्रिमंडल 2019। इस video में हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी क्वेश्चन हो सकेंगे वो सभी डिस्कस करके चलेंगे। तो मंत्रिमंडल के बारे में जानने से पहले हम ये देख लेते हैं कि संविधान के किस भाग के अंदर मंत्रिमंडल के बारे में बताया गया है। तो संविधान का भाग पाँच संघ अनुच्छेद बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। अनुच्छेद बावन में है राष्ट्रपति, तिरसठ में उपराष्ट्रपति, मंत्रिमंडल है चौहत्तर में और छिहत्तर में है महान्यायवादी। सबसे पहला क्वेश्चन तो यहाँ से ये बनता है कि मंत्रिमंडल कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो वह है अनुच्छेद चौहत्तर। अभी इन्हें याद कैसे करेंगे, तो बावन में हमने ग्यारह का प्लस किया, कितना हो गया तिरसठ, तिरसठ में फिर ग्यारह का प्लस किया चौहत्तर, तो ऐसे हम याद रख लेंगे इन्हें। नेक्स्ट, ये अनुच्छेद सेवेंटी नाइन में है संसद, एट्टी में राज्यसभा और एट्टी वन में लोक। तो जो वर्तमान में हमारी भाजपा की Antrim sarkar बनी है तो उसका जो शपथ समारोह हुआ था वो हुआ है तीस मई दो हज़ार उन्नीस को। और जो हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी को जो शपथ दिलाई है वो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिलवाई है। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी के बाद ये तीसरे ऐसे प्रधानमंत्री बने हैं कि जो पूर्ण बहुमत से सत्ता बनाए रखने में कायम रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ से ये बनता है कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी शपथ समारोह से पहले कहाँ कहाँ पर गए। तो सबसे पहले महात्मा गांधी जी की समाधि राजघाट गए, उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी की समाधि सदैव अटल, और उसके बाद वॉर मेमोरियल गए शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए। यहाँ से क्वेश्चन क्या बनता है कि महात्मा गांधी जी की जो समाधि है उसका क्या नाम है, तो वह है राजघाट, और अटल बिहारी वाजपेयी जी की समाधि का नाम है सदैव अटल। तो शपथ से रिलेटेड हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चौथे ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने राष्ट्रपति भवन के हॉल को छोड़कर कहाँ पर शपथ ली है, राष्ट्रपति भवन के खुले प्रांगण में। तो ये खुले प्रांगण में शपथ लेने वाले चौथे प्रधानमंत्री है। तो इनसे पहले किसने शपथ ली थी? सबसे पहले सबसे पहले जो शपथ ली थी वो थे चंद्रशेखर जी नाइनटीन नाइन्टी में, और दूसरे जो हमारे पीएम थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, उन्होंने शपथ ली थी नाइनटीन नाइन्टी एट में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शपथ समारोह में हमारी जो गेस्ट कंट्रीज रही है वो कौन कौन रही है? तो सबसे पहले तो बिम्स्टेक कंट्रीज रही हैं। नेक्स्ट एससीओ शंघाई सहयोग संगठन के जो प्रमुख है किर्गिस्तान के राष्ट्रपति जिनबेकोव और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार। नेक्स्ट और थाईलैंड से ग्रीसाडा बोनरैक। तो ग्रीसाडा बोनरैक कहाँ से हैं? थाईलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि किस विदेश नीति के तहत इन सभी को न्योता दिया गया है? तो ये है पड़ोसी प्रथम के तहत। देखिए ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि किस विदेश नीति के तहत सभी जो गेस्ट कंट्रीज थी उन्हें न्योता दिया गया था, तो वो था पड़ोसी प्रथम के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि साइकिल से पहुंचने वाले कौन से राजनेता रहे हैं? तो ये हैं मनसुख लाल मंडाविया, जो भाजपा के नेता थे। ऐसा इन्होंने पर्यावरण के बारे में जागरूक करने के लिए किया है सभी को कि जो हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं उनके द्वारा शपथ समारोह में रात्रि भोज का जो आयोजन किया गया है उसमें जो स्पेशल डिश थी यानी विशेष डिश जो थी वो उसका नाम था दाल रायसीमा, और इसकी खासियत यह है कि इसे 48 घंटे तक पकाया जाता है। शुरुआत करते हैं मंत्रिमंडल की। तो जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं तो उनके पास कौन-कौन से विभाग हैं? कार्मिक, जन शिकायत, परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष, सभी नीति मुद्दे और ऐसे सभी विभाग जो किसी अन्य मंत्री को आवंटित नहीं किए गए हैं। तो जो वर्तमान में हमारे गृह मंत्री बनाया गया है वो है अमित शाह जी को। देखिए अमित शाह जी जाने माने नेता हैं और क्योंकि जो देश चलाना है वो एक घर की तरह चलाना है तो गृह मंत्री किन्हें बनाया गया है? वो अमित शाह जी को बनाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं तो रक्षा मंत्री वर्तमान में हमारे राजनाथ सिंह जी बनाए गए हैं। तो देखिए हमने यहाँ से वर्ड पकड़ा राज, तो राज से बन गया राजा। तो जो रक्षा करता है वो कौन करता है? तो राजा हमारी रक्षा करते हैं ना। तो यहाँ से हमने देख लिया कि राजनाथ सिंह जी को क्या बनाया गया? रक्षा मंत्री। तो नेक्स्ट है वित्त मंत्री। तो देखिए पूर्व में हमारे जो वित्त मंत्री थे वो अरुण जेटली जी थे और उन्होंने कोई भी पदभार लेने से इनकार कर दिया था। तो वर्तमान में जो हमारी वित्त मंत्री बनाई गई है वो है निर्मला सीतारमण जी। तो इसे हम याद कैसे रखेंगे? तो देखिए वित्त का जो काम होता है यानी पैसे वैसे से रिलेटेड काम होता है वित्त मंत्री का, ठीक है, वित्त से रिलेटेड। तो अगर हम पैसे देने की बात आती है, पैसे को सिक्योर करने की बात आती है, हम तो किसके हाथों में देना चाहेंगे हम ये बाहर कि जिसका मन सीता और राम की तरह निर्मल हो, ठीक है। तो वित्त मंत्री हम किसे बनाएंगे? निर्मला सीतारमन को। जैसे ही वित्त की बात आएगी तो मन में तुरंत एकदम पैसा आएगा और क्या मन निर्मल होना चाहिए, तो सीता और राम की तरह मन निर्मल होना चाहिए। तो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन। नेक्स्ट देखते हैं कि वर्तमान में जो हमारे रेलवे मंत्री हैं वो हैं पीयूष गोयल जी, और इससे पहले भी रेलवे मंत्री पीयूष गोयल जी ही थे, तो इसे किसी ट्रिक से याद करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं कि जो सड़क परिवहन मंत्री हैं वो नितिन गडकरी जी थे, पहले भी नितिन गडकरी थे और अब भी नितिन गडकरी है। इसे हम याद कैसे रखेंगे? तो देखिए यहाँ पर नाम क्या आ रहा है, नाम में गडकरी में गढ़ आ रहा है, तो यहाँ हम याद रखेंगे गड्ढा। तो सड़कों में क्या होते हैं, गड्ढे होते हैं ना बहुत ज़्यादा, तो हम यहाँ यहाँ से याद रख लेंगे कि सड़क परिवहन मंत्री कौन है, गडकरी जी, यानी नितिन गडकरी। खाद्य प्रसंस्करण मंत्री, तो खाद्य प्रसंस्करण मंत्री कौन बनाई गई हैं? हरसिमरत कौर बादल। तो देखिए जैसे हरसिमरत कौर नाम से ही पता चल रहा है कि पंजाबी हैं, तो जो पंजाबी होते हैं वो खाने पीने वाले होते हैं अच्छे, ठीक है। तो यहाँ से हरसिमरत कौर बादल से हम याद रख लेंगे कि खाद्य प्रसंस्करण मंत्री। महिला और बाल विकास मंत्री व कपड़ा मंत्री कौन बनाई गई हैं? स्मृति ईरानी जी। तो देखिए स्मृति ईरानी पूर्व में भी हमारी कपड़ा मंत्री थी और वर्तमान में इन्हें कपड़ा मंत्री और महिला व बाल विकास मंत्री का पदभार दिया गया है। तो हम याद कैसे रखेंगे? तो जो महिलाएं होती हैं उन्हें कपड़ों का बहुत ज़्यादा शौक होता है, तो उनके हमेशा मन में ये रहता है, माइंड में हमेशा ये रहता है कि हमें कौन से कपड़े खरीदने हैं, क्या कपड़े खरीदने हैं। तो उनकी स्मृति में हमेशा क्या रहते हैं, कपड़े महिलाओं की। तो यहाँ से हम याद रख लेंगे कि स्मृति ईरानी कौन है, महिला और बाल विकास मंत्री व कपड़ा मंत्री। कानून और न्याय संचार मंत्री, कौन नियुक्त बनाए गए हैं? रविशंकर प्रसाद जी। तो यहाँ से देखिए हमने ये शब्द पकड़ा शंकर। तो शंकर भगवान क्या करते हैं? न्याय करते हैं, ठीक है। अगर किसी के साथ कभी भी कुछ गलत होता है तो क्या बोलते हैं कि शंकर जी सब सही करेंगे। तो कानून और न्याय संचार मंत्री कौन बनाए गए हैं? रविशंकर प्रसाद जी। अल्पसंख्यक मामले, तो अल्पसंख्यक मामलों के जो मंत्री बनाए गए हैं वो मुख्तार अब्बास नकवी हैं और पूर्व में भी जो अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री थे वो यही थे, ठीक है। वैसे आप सभी को याद होगा, बट अगर याद रखना चाहते हैं वैसे भी, तो जो हमारे देश में जो मुस्लिम्स हैं वो माइनॉरिटीज़ में आते हैं, यानी अल्पसंख्यक में आते हैं। तो यहाँ पर अकेले ये मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं, तो यही मुस्लिम हैं। तो ये ऐसे याद रख लेंगे कि अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री कौन है? मुख्तार अब्बास नकवी जी। तो मानव संसाधन व विकास मंत्री कौन बनाए गए हैं? तो रमेश पोखरियाल निशंक जी को मानव संसाधन मंत्री बनाया गया है। तो उत्तराखंड के रहने वाले रमेश पोखरियाल निशंक जी को क्या बनाया गया है? मानव संसाधन मंत्री।
पशुपालन और डेयरी विभाग के मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो गिरिराज सिंह जी को पशुपालन और डेयरी विभाग के मंत्री बनाया गया है। तो इसे हम याद कैसे रखेंगे? हमने यहाँ से वर्ड पकड़ा गिरिराज। तो देखिए गिरिराज किन्हें बोलते हैं? भगवान कृष्ण को बोलते हैं, क्योंकि उन्होंने गोवर्धन पर्वत को उठाया था, तो इसलिए उन्हें गिरिराज भी बोलते हैं। तो जो गिरिराज थे यानी कि भगवान श्री कृष्ण थे, वो पशुपालन भी करते थे, यानी कि गायों को चराते थे अपनी। तो यहाँ से हम ऐसे याद रख सकते हैं कि पशुओं को कौन चराते थे? गिरिराज यानी कृष्ण भगवान। तो पशुपालन और डेयरी विभाग के मंत्री कौन है? गिरिराज सिंह जी। नेक्स्ट है कौशल विकास विभाग के मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो कौशल विकास विभाग के मंत्री महेंद्र नाथ पांडे जी को बनाया गया है। तो नेक्स्ट है आदिवासी मामलों के मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो वो बनाया गया है अर्जुन मुंडा जी को। तो देखिए यहाँ से हमने वर्ड पकड़ा मुंडा। तो हम बचपन से एक बात सुनते आए हैं क्या कि बिरसा मुंडा आदिवासियों के नेता थे। तो बिरसा मुंडा आदिवासियों के नेता थे ना, तो वहाँ से बिरसा मुंडा से याद हो जाएगा अर्जुन मुंडा कौन है? आदिवासी मामलों के मंत्री। रसायन एवं उर्वरक मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो वो बनाया गया है सदानंद गौड़ा जी को। तो देखिए हमने यहाँ से वर्ड पकड़ा घोड़ा। तो घोड़े में हमें घोड़े वाली साउंड आ रही है, घोड़े जैसी साउंड आ रही है। तो एक बार बताइए, अगर किसी घास में हम रसायन और उर्वरक डालें तो घास अच्छी उगेगी, और अगर ऐसी घास हम किसी घोड़े को खाने को दें तो उसे क्या आ जाएगा? आनंद आ जाएगा। तो रसायन एवं उर्वरक वाली घास खाकर क्या आ जाता है? घोड़े को आनंद आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेंगे कि रसायन एवं उर्वरक मंत्री कौन है? सदानंद गौड़ा। तो विदेश मंत्रालय इस बार किन्हें दिया गया है? तो वर्तमान में जो विदेश मंत्री बनाए गए हैं वो हैं एस जयशंकर जी, सुब्रमण्यम जयशंकर। तो देखिए जैसे विदेश हमारे पास से दूर होता है, ऐसे ही शंकर भगवान भी हमारे पास से दूर होते हैं, ठीक है। तो ऐसे हम याद रख लेंगे कि विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर जी। पेट्रोलियम और इस्पात मंत्री वर्तमान में कौन बनाए गए हैं? तो धर्मेंद्र प्रधान जी को वर्तमान में पेट्रोलियम और इस्पात मंत्री बनाया गया है। तो देखिए हमने यहाँ से देखा कि जो जैसे गाँव के प्रधान होते हैं, तो प्रधान राशन में क्या बांटते हैं? पहले किरोसिन ऑयल यानी कि मिट्टी का तेल बांटा जाता था। तो हम ये मान के चलेंगे कि पहले पेट्रोल भी बांटते थे, तो प्रधान क्या बांटते हैं? पेट्रोल। जो प्रधान होते हैं वो पेट्रोल बांटते हैं ना। तो पेट्रोलियम और इस्पात मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान।
देखिए, हो सकता है आपको ट्रिक थोड़ा अजीब लग रही हो, पर आप विश्वास करिए कि अगर आप इस video को एक बार पूरा देख लेंगे तो उसके बाद जब आप इन क्वेश्चन को सोल्व करेंगे और एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ गए तो आप इन्हें कभी भी गलती नहीं करके आए। नेक्स्ट है, सूचना प्रसारण और पर्यावरण मंत्री कौन बनाए गए हैं? प्रकाश जावड़ेकर। तो देखिए, जैसे प्रकाश होता है प्रकाश, तो प्रकाश हर जगह पर्यावरण में फैल जाता है और उसका प्रसार बहुत ज़्यादा होता है प्रकाश का। तो हम ऐसे याद रखेंगे कि सूचना प्रसारण और पर्यावरण मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर जी। नेक्स्ट, कृषि और ग्रामीण विकास के मंत्री कौन बनाए गए हैं? नरेंद्र सिंह तोमर जी ग्रामीण विकास और कृषि मंत्री बनाए गए। तो नेक्स्ट है, उपभोक्ता मामलों के मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो उपभोक्ता मामलों के मंत्री रामविलास पासवान जी को बनाया गया है। तो देखिए, जैसे रामविलास में हमें एक साउंड आ रही है पान विलास की, तो पान विलास मसाला होता है, तो उसका उपभोग करने की कम से कम सलाह दी जाती है। जैसे पान वान कम खाना चाहिए ना, तो ऐसे ही पान विलास भी कम ही खाना चाहिए, तो उनका उपभोग करने की कम सलाह दी जाती है। तो इसलिए उपभोक्ता मामलों के मंत्री कौन बनाए गए हैं? रामविलास जी, रामविलास पासवान जी। देखिए, जैसे ही क्वेश्चन आता है कि उपभोक्ता मामले, तो उपभोक्ता मामले से हमें तुरंत याद होना चाहिए कि उपभोक्ता किस चीज़ का उपभोग नहीं करना चाहिए, तो पान विलास का उपभोग नहीं करना चाहिए। तो पान विलास और रामविलास दोनों एक जैसे ही हैं, तो रामविलास पासवान जी इसका आंसर हो गया। तो संसदीय मामले, कोयला और खनिज मंत्री वर्तमान में कौन बनाए गए हैं? तो प्रहलाद जोशी जी को क्या किया गया है? संसदीय मामले, कोयला और खनिज मंत्री बनाया गया है। तो इसे हम याद कैसे रखेंगे कोयले से? तो भक्त प्रहलाद की स्टोरी सभी को पता है। तो जैसे हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र प्रहलाद को एक खंबे से बांध दिया था, तो हम ये मान के चले कि वो खंबा जो था वो कोयले का खंबा था। तो जैसे ही उसने प्रहार किया वो खंबा टूट गया और उसके अंदर से भक्त प्रहलाद निकले और वो जो खंबा था वो कोयला कोयला हो गया। ठीक है, तो ऐसे हम क्या याद रख लेंगे कि संसदीय मामले, कोयला और खनिज मंत्री कौन है? प्रहलाद जोशी। नेक्स्ट है, वर्तमान में हमारे जल मंत्री कौन बनाए गए हैं? तो वर्तमान में हमारे जल मंत्री बनाए गए हैं श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी। तो देखिए, जैसे गजेंद्र में साउंड हमें इंद्र की आ रही है, तो इंद्र पहले क्या करते थे, अगर उन्हें गुस्सा आ जाता था तो उन्हें बारिश करा देते थे, यानी जल बरसा देते थे। ठीक है, तो जल कौन बरसाते हैं? इंद्र। तो ऐसे याद रख लेंगे, जल मंत्री कौन है? श्री गजेंद्र सिंह शेखावत जी। स्वास्थ्य कल्याण मंत्री, तो वर्तमान में स्वास्थ्य कल्याण मंत्री किन्हें बनाया गया है? डॉक्टर हर्षवर्धन को। तो देखिए, इनके नाम में डॉक्टर है, क्योंकि जब ये खुद ही डॉक्टर है तो क्या बनाया गया है इन्हें? स्वास्थ्य कल्याण मंत्री, ऐसे याद रख लेंगे। तो नेक्स्ट है, सामाजिक न्याय मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो सामाजिक न्याय मंत्री किन्हें बनाया गया है? थावरचंद गहलोत जी को। हमारे उद्योग मंत्री किन्हें बनाया गया है? तो उद्योग मंत्री अरविंद सावंत जी को बनाया गया है।
तो इस video में बीच में एक क्वेश्चन आया था कि किसने कोई भी पद लेने से मना कर दिया है। तो अरुण जेटली जी ने प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखा और उसमें उन्होंने उनसे आग्रह किया कि उन्हें कोई भी पद देने के लिए विचार न किया जाए, क्योंकि उनका स्वास्थ्य कुछ समय से ख़राब चल रहा है। एक क्वेश्चन आप सभी के लिए है कि वर्तमान में हमारे खेल मंत्री कौन बनाए गए हैं? अगर आपको इसका जवाब पता है तो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। अब लास्ट में मैं बस यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको video अच्छी लगी और इससे अगर आपको थोड़ा भी फ़ायदा पहुँचता है तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए और जितने भी आपके पास स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स हैं उसमें शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जिससे मेरे आने वाली नेक्स्ट सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।